studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों अगर आपने देखा हो तो कल दिन भर मीडिया में राज्यसभा की काफी चर्चा हो रही थी। इसका कारण यह है कि कल राज्यसभा की 15 सीट्स के ऊपर चुनाव थे। आप सभी को पता है कि राज्यसभा में इनडायरेक्ट इलेक्शंस होता है और जो अलग-अलग राज्य हैं हमारे देश के अंदर उनके उसमें जो लेजिस्लेटिव असेंबली है और वहां पर जो एमएलएज हैं वो एक तरह से राज्यसभा का चुनाव करते हैं कि राज्यसभा में कौन एमपी चुनकर जाएगा। तो अलग-अलग राज्यों में जो स्ट्रेंथ होती है उसके हिसाब से राज्यसभा में चुनकर भेजे जाते हैं। मैं इस इलेक्शन के बारे में और आपको वीडियो में बताऊंगा, लेकिन कल क्या हुआ है कि 15 सीट्स में से बेसिकली उत्तर प्रदेश में 10 सीट के ऊपर चुनाव था और himachal pradesh में ये जो आप देख रहे हो यहां पर एक सीट के ऊपर चुनाव था और वहीं नीचे कर्नाटक के अंदर यहां पर 4 सीट के ऊपर चुनाव था। तो उत्तर प्रदेश में 10 सीटों में 8 बीजेपी को गया है और 2 समाजवादी पार्टी को गया है। और अगर हम बात करें कर्नाटक के अंदर तो इसमें एक सीट बीजेपी ले गई है और करीब 3 सीट जो है वो कांग्रेस को चली गई है। लेकिन जो सबसे इंटरेस्टिंग वाला चुनाव हुआ है कल राज्यसभा वाले में वो हुआ है himachal pradesh के अंदर। himachal pradesh में एक ही सीट था बेसिकली, और आपको पता ही है कि himachal pradesh में 2022 में ही इलेक्शन हुआ था जिसमें कांग्रेस को पूर्ण बहुमत मिली थी और उनके 40 एमएलएज हैं 68 सीट में से। तो ऐसा लग रहा था कि himachal pradesh का जो सीट है वो तो बहुत आसान है, कांग्रेस आसानी से जीत जाएगी क्योंकि एक ही सीट के ऊपर चुनाव था और कांग्रेस के पास पूर्ण बहुमत भी है। लेकिन क्या हुआ है कि यहां पर कांग्रेस के पास 40 एमएलए होने के बावजूद और बीजेपी के पास सिर्फ 25 एमएलए होने के बावजूद बीजेपी राज्यसभा का सीट himachal pradesh से जीत गई है। ये आप देख सकते हो, यहां पर कहा जा रहा है बीजेपी की तरफ से Congress has lost majority in Himachal Pradesh. तो जाहिर सी बात है कि himachal pradesh में जो 68 एमएलएज हैं, जो सीट्स हैं himachal pradesh में, यहां पर मेजॉरिटी के लिए आपको 35 चाहिए। लेकिन जिस तरह का कल चुनाव हुआ है ऐसा लगता है कि कांग्रेस मेजॉरिटी लूज कर गई है। और इसी के बारे में हम डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली हुआ कैसे यहां पर, और राज्यसभा का इलेक्शन होता है उसमें वोटिंग कैसे होती है, कैलकुलेशन कैसे होता है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप हमारे studyiq के किसी बैच पर अगर आप ज्वाइन करते हो तो कल तक यहां पर आ, सेल चल रही है। जैसे कि जीएस फाउंडेशन का बैच हो गया, इसके अंदर प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की तैयारी कराई जाती है। बस आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है, कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए himachal pradesh में एग्जैक्टली क्या हुआ उसको जानने से पहले राज्यसभा के अंदर जो इलेक्शन होता है उसकी गिनती कैसे होती है, मतलब राज्यसभा में जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वो कैसे चुनकर जाता है वो आपको पता होना चाहिए। जैसे कि लोकसभा में हम सबको पता है कि अभी लोकसभा का चुनाव होगा, उसमें लोग डायरेक्टली वोट करेंगे, इसलिए डायरेक्ट इलेक्शन होता है। लेकिन राज्यसभा में बेसिकली इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है।
मतलब कि राज्यों में जिनको हमें हमने चुनकर भेजा है, जिन एमएलएज को, वो एमएलएज एक्चुअली वोट करते हैं और तब जाकर राज्यसभा के अंदर जो एमपीज हैं वो यहां पर भेजे जाते हैं। तो क्या होता है कि अगर आपको राज्यसभा की सीट जीतनी है तो एक पर्टिकुलर वोट होता है, एक नंबर ऑफ वोट वो आपको चाहिए होता है। अगर आपके पास वो पर्टिकुलर नंबर ऑफ वोट है तब तो आप यहां पर राज्यसभा की सीट जीत जाओगे। अब ये कैसे कैलकुलेट होता है, देखो बहुत सिंपल है, मैं आपको बता दूं। यहां पर फॉर्मूला है total number of votes divided by number of Rajya Sabha seats plus one और फिर लास्ट में प्लस वन करते हैं। देखो अब मैं आपको एग्जांपल बताता हूं, जैसे हम himachal Pradesh की बात कर रहे हैं, himachal Pradesh में अगर आप देखोगे जो टोटल एमएलएज हैं, ठीक है, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबलीज, उनकी संख्या कितनी है, 68। और फॉर्मूला क्या कहता है, टोटल नंबर ऑफ वोट्स, मतलब कि टोटल वोट्स कितने हुए, 68 एमएलएज हैं, मतलब 68 वोट करेंगे तो 68 डिवाइडेड बाई कितना, number of Rajya Sabha seats plus one. अब कल अगर आप देखोगे तो कितने राज्यसभा सीट के ऊपर चुनाव हो रहा था, मैं himachal Pradesh की सिर्फ बात कर रहा हूं, जो यूपी वाला है उसका अलग फॉर्मूला होगा, ठीक है। तो यहां पर टोटल वन राज्यसभा सीट के ऊपर चुनाव हो रहा था, तो 68 डिवाइडेड बाई प्लस वन, और उसके बाद भी आप देखोगे तो यहां पर आपको वन ऐड करना होता है, तो वन प्लस वन करना होगा। अगर मान लो himachal Pradesh के दो सीट पर चुनाव होता तो टू प्लस वन कर दिया, कर देना चाहिए, ठीक है। लेकिन अभी कितना हो रहा है, वन हो रहा है, तो वन प्लस वन कितना हुआ, टू, मतलब 68 डिवाइडेड बाई टू ये आता है 34। और लास्ट में आपको क्या करना है, प्लस वन अगेन फिर से ऐड करना है, ठीक है, प्लस वन फिर से ऐड करना है यहां पर। तो यहां पर टोटल 34 प्लस वन कितना हो गया, ये हो गया 35। मतलब कि जिस भी पर्सन को 35 वोट्स मिलेंगे तो वो यहां पर राज्यसभा का सीट जीत जाएगा। इस तरह से होता है। और वही एग्जांपल के तौर पर अगर मैं कहता कि यहां पर दो राज्यसभा के सीट के ऊपर चुनाव हो रहा है तो टू प्लस वन हो जाता, तो 68 डिवाइडेड बाई ये कितना हो जाता, थ्री हो जाता, और three, sixty eight divided by three plus one आपको करना होता, तो ये करीब 23 या 24 के आसपास वोट आता, राइट। तो जिसके पास इतने एमएलएज होते हैं वो अपने मेंबर को राज्यसभा के अंदर भेज पाता है, ठीक है। इस तरह से चीजें होती हैं। अब हम आते हैं कि कल एग्जैक्टली क्या हुआ। देखो कल जैसा कि मैं आपको कह रहा था, अगर आप इस, इस चार्ट में देखोगे तो आपको क्लियरली समझ में आएगा कि यहां पर वोट कितने चाहिए थे। एक राज्यसभा के सीट के लिए भेजने के लिए 35 वोट चाहिए था, और साफ-साफ आपको देखने को मिलता है कि कांग्रेस के पास 40 वोट्स थे, 40 एमएलएस थे, लेकिन उसके बावजूद भी बीजेपी के पास सिर्फ 25 थे। उसके बावजूद भी यहां पर बीजेपी जीत गई एक तरह से, और बीजेपी के जो कैंडिडेट थे राज्यसभा के, उनको एमपी एक तरह से उनको राज्यसभा भेज दिया जाएगा, ठीक है, और कांग्रेस जो है वो हार गई है। इसका कारण क्या है, देखो मैं आपको बताता हूं। देखो बीजेपी की तरफ से कौन से कैंडिडेट खड़े हुए थे राज्यसभा के लिए, वो है हर्ष महाजन। और हर्ष महाजन भी मैं बता दूं ये पहले कांग्रेस में ही थे, रिसेंटली ये बीजेपी में आए। तो बीजेपी ने उनको राज्यसभा के कैंडिडेट के तौर पर खड़ा किया। वैसे क्या होता है ना नॉर्मल तरीके से कि जब भी इस तरह की सिचुएशन आती है कि अगर 35 वोट चाहिए और सबको पता ही है कि कांग्रेस के पास 40 है, तो ये बिना लड़े ही जीत सकते हैं, मतलब कि कोई यूजुअली खड़ा नहीं करता क्योंकि सबको पता है कि भाई 40 सीट्स कांग्रेस के पास है। लेकिन यहाँ पर काफ़ी सारा बताया जा रहा है कई लोगों के द्वारा, क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ है कि जो सुखविंदर सिंह सुक्खू जो चीफ मिनिस्टर बने हैं उनसे बहुत लोग शायद नाराज हैं। मतलब कि यहाँ पर कांग्रेस जब ये जीत कर आई 2022 में तो कई लोगों को लगा कि उनको शायद चीफ मिनिस्टर नहीं बनाना चाहिए, तो कई सारे एमएलए एक तरह से आप कह सकते हो नाराज हो गए और वो कहीं ना कहीं इस समय बीजेपी के पास चले गए। तो क्या हुआ है कि बीजेपी ने अपनी तरफ से हर्ष महाजन को राज्यसभा के कैंडिडेट के तौर पर खड़ा किया और कांग्रेस ने अपनी तरफ से, आपने देखा होगा काफी फेमस है, टीवी डिबेट पर आते रहते हैं, अभिषेक मनु सिंघवी, उनको अपनी तरफ से राज्यसभा के कैंडिडेट के लिए खड़ा किया। तो यहां पर क्या होता है कि देखो आईएनसी के, इंडियन नेशनल कांग्रेस के 40 में से 6 जो हैं वो बीजेपी के कैंडिडेट के लिए वोट कर देते हैं। तो देखो बीजेपी के पास कितना है 25 प्लस 6, तो ये कितना हो गया, ये हो गया 31। और जो इंडिपेंडेंट हैं 3, उन्होंने भी बीजेपी का साथ दिया, 31 प्लस 3 ये हो गया 34। तो बीजेपी के पास कितने आ गए वोट, 34 आ गए। और क्योंकि कांग्रेस के 40 में से 6 बीजेपी के पास चले गए इसलिए इनके पास बचे 34। अब आपको दिख रहा है वोट कितने चाहिए थे, मैंने आपको बोला 35 वोट चाहिए। अब किसी को भी 35 वोट तो मिला नहीं, 34 कांग्रेस के कैंडिडेट को और 34 बीजेपी के कैंडिडेट को मिल गया। तो इस सिचुएशन में क्या होता है, जो नियम है वो ये है कि यहां पर ड्रॉ होता है। ड्रॉ मतलब कि यहां पर दोनों का नाम पर्ची जो है उसमें लिखकर डाला जाता है। जैसे बीजेपी के जो हर्ष महाजन है उनका एक पर्ची में नाम लिखा जाता है और कांग्रेस के जो अभिषेक मनु सिंघवी हैं उनका नाम यहाँ पर लिखा जाता है। ठीक है, अभिषेक मनु सिंघवी और हर्ष महाजन, और एक बॉक्स में डाला जाता है तो उसमें से पर्ची निकाली जाती है, जिसका भी नाम पर्ची में आता है वो एक तरह से वो सीट जीत जाता है। तो कल क्या हुआ है कि हर्ष महाजन बीजेपी के जो कैंडिडेट हैं उनका नाम सामने आया और उनको राज्यसभा के कैंडिडेट के तौर पर जीत डिक्लेयर कर दिया गया। तो इस तरह से बीजेपी जो है वो राज्यसभा का चुनाव himachal Pradesh से जीत गई है। अब क्वेश्चन यह है कि ये इतना मायने क्यों रखता है? मायने इसलिए रखता है क्योंकि मैं आपको बता दूं कि किसी भी राज्य में सरकार चलाने के लिए ऑब्वियसली बात है आपको कितना चाहिए, 50 प्लस 1, 50% प्लस 1 आपको सीट चाहिए होता है। तो यहां पर जो 50% प्लस 1 है ये कितना निकल कर आता है, 35 एमएलए निकल कर आते हैं। लेकिन कल जिस तरह का हाल देखने को मिला है उसमें से कांग्रेस के पास 34 बचे हैं। तो जाहिर सी बात है यहां पर आपको दिख रहा होगा ये माइनॉरिटी में आ गए हैं। और संकट यह है कि वेडनेसडे को, मतलब आज ही जो है बजट भी पास किया जाना है, himachal Pradesh का बजट आज पास किया जाना है। अब वो बजट कैसे पास होगा, अगर इनके पास पूर्ण बहुमत नहीं है तो वो बजट कैसे पास हो पाएगा? ये एक बहुत बड़ा झटका कांग्रेस को लग सकता है। और साथ ही साथ आपको पता है कि अब लोकसभा चुनाव भी बहुत ज्यादा दूर नहीं है, तो एक काफी बड़ा सेटबैक बताया जा रहा है यहाँ पर। और इसीलिए अगर आप देखोगे जो ऑपोजिशन के लीडर हैं और जो कई सारे बीजेपी के एमएलएज हैं वो कल शाम को ही जो himachal Pradesh के स्पीकर हैं कुलदीप सिंह पठानिया, उनसे मुलाकात की है और उन्होंने कहा है कि देखिए जो बजट पास किया जाएगा आप वो बजट वॉइस वोट से पास मत कराइएगा, हम चाहते हैं कि डिवीजन ऑफ वोट्स हो, मतलब कि वोटिंग के तहत वो बजट को पास होना चाहिए। तो अगर मान लो बजट के दौरान अगर वोटिंग में कांग्रेस 35 सीट्स नहीं जुटा पाती तो यहां पर एक तरह से डिक्लेयर हो जाएगा कि वो माइनॉरिटी में है और इस तरह से उनकी सरकार यहां पर जा सकती है, गिर सकती है। तो ये एक बड़ा संकट आ गया। अब देखना होगा कि एग्जैक्टली इसको लेकर क्या होता है, क्या ये डिवीजन ऑफ वोट्स होता है कि नहीं, स्पीकर ये बात सुनते हैं कि नहीं, वो देखना होगा। लेकिन साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि यहां पर जो कांग्रेस है और जो चीफ मिनिस्टर हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू, उन्होंने डायरेक्ट इल्जाम लगाया है बीजेपी के ऊपर। उन्होंने कहा है कि बीजेपी जो है गलत तरीके से पैसे देकर जो हमारे एमएलएज हैं उनको खरीदने की कोशिश करी, उनको धमकाकर उनसे अपने पक्ष में वोटिंग कराने की कोशिश करी। इनफैक्ट एक बड़ा इल्जाम यह भी लगाया गया उनके द्वारा कि करीब पांच से छह जो कांग्रेस एमएलएज हैं उसको हरियाणा सरकार ने अपने स्टेट पुलिस के द्वारा जो है वहां से उठाया जो है आपका हिम, himachal Pradesh से, और साथ ही साथ सीआरपीएफ का भी हेल्प लिया। तो एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम है कि सीआरपीएफ की मदद से और हरियाणा सरकार पुलिस की मदद से उन एमएलएस को पंचकुला लाया गया है। ऑल्दो वहां से फिर मैं देख रहा था कल देर रात को उनको छोड़ भी दिया गया था, वो वापस himachal Pradesh जा चुके हैं। लेकिन अब बड़ा ही इंटरेस्टिंग हो गया है himachal Pradesh का मामला। अब देखना होगा इसको लेकर क्या होता है। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। जो भी फैक्ट्स थे वो मैंने आपके सामने रख दिया है। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं what is the maximum strength of legislative assembly? जितने भी राज्य में लेजिस्लेटिव असेंबली होता है वहां पर कॉन्स्टिट्यूशन के आधार पर मैक्सिमम कितना स्ट्रेंथ हो सकता है, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।